नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बीए सेकेंड ईयर के 4th semester में आपका जो सब्जेक्ट है history यानी कि इतिहास, उसके अंदर एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में आपको पता चल सके। तो ये बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो आपका question paper होने वाला है, इसके अंदर आपका जो भी क्वेश्चन रहेगा किस टॉपिक से रहेगा, किस टॉपिक से संबंधित रहेगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका question paper होने वाला है, इसके अंदर आपसे आधुनिक विश्व का इतिहास पूछा जाएगा। यानी कि जो भी आपका आधुनिक विश्व का इतिहास है जो कि चौदह सौ तिरपन ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक चला था, यानी कि चौदह सौ तिरपन से लेकर के उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक जो भी आधुनिक विश्व का इतिहास रहा है उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसी संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे, उसके बाद आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो भी क्वेश्चन रहेगा आधुनिक विश्व के इतिहास से पूछेगा। तो यहाँ पे दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, संयुक्त राष्ट्र के पुनर्गठन की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो संयुक्त राष्ट्र है, यहाँ पे आपको संयुक्त राष्ट्र के पुनर्गठन की आवश्यकता पर प्रकाश डालना है कि संयुक्त राष्ट्र के पुनर्गठन की आवश्यकता क्यों थी। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के संगठन पर प्रकाश डालिए। दूसरा क्वेश्चन कर रहा है जो संयुक्त राष्ट्र है, यहाँ पे आपको संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के संगठन पर प्रकाश डालना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, द्वितीय विश्व युद्ध के क्या कारण थे। तीसरा क्वेश्चन कर रहा है जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, यहाँ पे आपको बताना है कि द्वितीय विश्व युद्ध होने के क्या कारण थे, यानी कि किस कारणों से द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी की रूसी क्रांति के महत्व को स्पष्ट कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में जो रूसी क्रांति हुआ था उसका क्या महत्व है, यहाँ पे आपको उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी की रूसी क्रांति का महत्व बताना है। अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रथम विश्व युद्ध के परिणामों का उल्लेख कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसके क्या परिणाम हुए थे, यहाँ पे आपको प्रथम विश्व युद्ध के परिणामों के बारे में बताना है और विस्तार पूर्वक इसका उल्लेख करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, इटली के एकीकरण के कावूर की भूमिका का वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो इटली का एकीकरण हुआ था, यहाँ पे आपको बताना है कि इटली के एकीकरण में कावूर की क्या भूमिका थी, यानी कि इसने क्या योगदान दिया था इटली के एकीकरण में, इसके बारे में आपको विस्तार से बताना है और इसका भूमिका भी लिखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सुधारक के रूप में नेपोलियन का मूल्यांकन कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो नेपोलियन है, यहाँ पे आपको सुधारक के रूप में नेपोलियन का मूल्यांकन करना है, यानी कि सुधारक के रूप में नेपोलियन ने जो भी कार्य किया है उसके कार्यों के बारे में बताना है कि उसने क्या सुधार किए हैं, उसके सुधार कार्य के बारे में आपको बताना है, नेपोलियन के सुधार कार्य के बारे में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नेपोलियन के पतन के क्या कारण थे? आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो नेपोलियन है इसका पतन कैसे हुआ, पतन के कौन कौन से कारण है? यहाँ पे आपको नेपोलियन के पतन के कारण बताना है। ये जो भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और खासकर जो आपका history के एग्जाम होता है जो कि आधुनिक विश्व का इतिहास मैंने आपको पहले बता दिया, जो आपका टॉपिक रहेगा आधुनिक विश्व का इतिहास रहेगा, चौदह सौ तिरपन ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक के बीच में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन है, नेपोलियन के पतन के क्या कारण थे? यहाँ पे आपको नेपोलियन के पतन के कारण बताना है कि किस कारणों से नेपोलियन का पतन हुआ था, बर्बादी हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौ क्वेश्चन दिया हुआ है, फ्रांसीसी क्रांति के आर्थिक कारण बताइए। यहाँ पे नौ क्वेश्चन कह रहा है जो फ्रांसीसी क्रांति है, यहाँ पे आपको फ्रांसीसी क्रांति के आर्थिक कारण बताना है कि फ्रांसीसी क्रांति के आर्थिक कारण क्या थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, औद्योगिक क्रांति के आर्थिक प्रभाव की विवेचना कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो औद्योगिक क्रांति है उसके आर्थिक प्रभाव कौन कौन से हैं, यहाँ पे आपको औद्योगिक क्रांति के आर्थिक प्रभाव बताना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, धर्म सुधार आंदोलन का अर्थ बताइए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो धर्म सुधार आंदोलन है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको धर्म सुधार आंदोलन का अर्थ बताना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पुनर्जागरण के प्रभाव की व्याख्या कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो पुनर्जागरण है उसका क्या प्रभाव पड़ा, यहाँ पे आपको पुनर्जागरण के प्रभाव की व्याख्या करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, इटली के पुनर्जागरण के महत्व को इंगित कीजिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो इटली का पुनर्जागरण हुआ था उसका क्या महत्व हुआ था, यहाँ पे आपको इटली के पुनर्जागरण के महत्व को बताना है और इसके बारे में आपको जो डिटेल में आपको जानना हो कि इटली का पुनर्जागरण कैसे हुआ था, क्योंकि क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, इसलिए आपको क्या करना है कि इटली का जो पुनर्जागरण है इसको आपको अच्छे से देखना है और उसका क्या महत्व है इसको भी आपको देख लेना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, धर्म सुधार आंदोलन के प्रसार में मार्टिन लूथर के योगदान बताइए। अब ये जो मार्टिन लूथर से क्वेश्चन आता है ये बार बार पूछता है कि मार्टिन लूथर ने क्या योगदान दिया था धर्म सुधार के आंदोलन में। तो यहाँ पे आपको देख लेना है कि जो धर्म सुधार आंदोलन हुआ था उसके प्रसार में मार्टिन लूथर ने क्या योगदान दिया था, इसके बारे में आपको अच्छे से देख लेना है। तो टोटल आपके चौदह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। और ये जो चौदह क्वेश्चन मैंने आपको बताया है ये चौदह क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं, इसलिए आपको क्या करना है कि चौदह क्वेश्चन को नोट कर लेना है और इन सभी क्वेश्चन को आपको ध्यान से देख लेना है और सभी टॉपिक को, एक एक टॉपिक को आपको अच्छे से पढ़ के जाना है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के बारे में, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में जो कि एग्जाम में आपसे पूछते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों लॉन्ग क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, संयुक्त राष्ट्र संघ के सामाजिक, आर्थिक और मानवतावादी कार्यों का विवरण दीजिए। यानी कि यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यहाँ पे आपको संयुक्त राष्ट्र संघ के सामाजिक, आर्थिक और मानवतावादी कार्यों का विवरण देना है कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने कौन कौन से सामाजिक कार्य किए, कौन कौन से आर्थिक कार्य किए और उसने मानवतावादी कार्यों का विवरण किस तरीके से पेश किया, इसके बारे में आपको बताना है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, संयुक्त राष्ट्र संघ पर एक लेख लिखिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यहाँ पे आपको संयुक्त राष्ट्र संघ पर एक लेख लिखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, द्वितीय विश्व युद्ध के कारण और परिणामों का परीक्षण कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसके कौन कौन से कारण है, यहाँ पे आपको द्वितीय विश्व युद्ध के कारण बताना है, परिणाम बताना है और उसका परीक्षण करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रथम विश्व युद्ध के कारणों का विश्लेषण कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उसके कौन कौन से कारण है, यहाँ पे आपको प्रथम विश्व युद्ध के कारण बताना है और उसका विश्लेषण करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, इटली के एकीकरण में काबूर के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। मैंने आपको पहले बता दिया कि काबूर से संबंधित जो भी क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पे आपको इटली के एकीकरण में जो काबूर का योगदान है ये क्वेश्चन बार बार पूछता है, तो आपको ये क्वेश्चन देख लेना है कि इटली के एकीकरण में काबूर का क्या योगदान था, उसके योगदानों के बारे में आपको पढ़ लेना है कि इटली का जो एकीकरण हुआ था उसमें काबूर का क्या योगदान है, उसके योगदान संबंधित क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, इटली के एकीकरण पर संक्षेप में महत्व बताइए। यानी कि जो इटली का एकीकरण हुआ था इसका क्या महत्व है, इसके महत्व के बारे में आपको संक्षेप में बताना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नेपोलियन बोनापार्ट की महाद्वीपीय व्यवस्था का वर्णन कीजिए। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि जो नेपोलियन बोनापार्ट है, यहाँ पे आपको नेपोलियन बोनापार्ट की महाद्वीपीय व्यवस्था के बारे में बताना है कि नेपोलियन बोनापार्ट की कौन सी महाद्वीपीय व्यवस्था है, जिसके बारे में आपको विस्तार से जानने की जरूरत है। और इस टॉपिक को आप अच्छे से पढ़ के जाएंगे तो अच्छे से आप लिख पाएंगे और ज़्यादा नंबर आपको मिल पाएगा, क्योंकि ये जो टॉपिक है, ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में बार बार पूछता है कि नेपोलियन बोनापार्ट की महाद्वीपीय व्यवस्था के बारे में बताइए कि नेपोलियन बोनापार्ट की महाद्वीपीय व्यवस्था क्या थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, फ्रांस की राज्य क्रांति के परिणामों का संक्षेप वर्णन कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो फ्रांस की राज्य क्रांति है, यहाँ पे आपको फ्रांस की राज्य क्रांति के परिणाम बताना है और इसको संक्षेप में वर्णन करना है। यानी कि जो फ्रांस की राज्य क्रांति हुई थी इसके बारे में आपको पढ़ लेना है, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रमुख परिणामों का उल्लेख कीजिए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, यहाँ पे आपको अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख परिणामों का उल्लेख करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन के क्या कारण थे। दसवां क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि जो जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन हुआ था उसके क्या परिणाम हुए। यहाँ पे आपको बताना है कि जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन के क्या कारण थे, यहाँ पे आपको कारणों के बारे में बताना है। यानी कि जर्मनी में जो भी धर्म सुधार आंदोलन किया गया था, जो भी आंदोलन चला था, उसके कौन कौन से कारण थे, यहाँ पे आपको कारणों के बारे में बताना है। तो टोटल आपके दस क्वेश्चन होंगे जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। आपको इन दस क्वेश्चन को अच्छे से नोट कर लेना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अंदर जो भी टॉपिक आपको मिल रहा है सभी टॉपिक को कवर कर लेना है, सभी टॉपिक को जो है किताब के अंदर देख के पढ़ लेना है और हर टॉपिक के अंदर जो भी आपका हेडिंग है आपको हेडिंग अच्छे से पढ़ लेना है ताकि एग्जाम में आप अच्छे तरीके से लिख पाएँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट question paper के साथ। Thank you.